अब आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा पीचे रड़ कारपेट यहाँ पे वाइट कलर का बूल्ट और उपर ब्लू कलर का तो हलो गईस वेलकम तो माई चैनल माई नम इस आईश और आज हम फिर से खेल रहे हैं माईंक्राफ्ट तो एक बंदेल मुझे कमेंट करा था कि माईंक्राफ्ट ट्राइल में अंटरग्राउंड हाउस बनाओ तो माईंक्राफ्ट ट्राइल में बहुत मिश्किल हैं नहीं कर सकता इसलिए मैं माईंक्राफ्ट में कर रहा हूँ तो चलिए शूरू करता है तो अब हम ने नया वर्ल्ट क्रियेट किया है तो हम कहां पर बनाएं यहां पर बहुत सारे केवेजले यहां पर नहीं बना रहा तो मुझे तो यहां पर विलेज मिल गया तो हम विलेज के पास ही यहां पर बनाते है तो हम अंडर्डाउंड हाउस यहां पर बनाते है यहां पर तो पहले मैं सारे सामान देलू पर हम शुरू करते हैं तो मैंने सारे सामान ले लिया है और अब शुरू करते है तो इतना घ्यारा काफी होगा तो हमने यह खोड़ गया है ताकि हम यहां पर अच्छा साथ डेकॉरेट कर सके यह गर जाएंगे निशे इसके मैं जल्दी से लगा देता कि जो लगाना है तो हमने यह पर बूल लगाया है अच्छा दिखना को देख और नीचे भी लगाएंगे नीचे कर से जागा तो घज लगाएंगे नीचे कर सकना कि तो लगाएंगे साथ झाले साथ झाले साय तो हमने और FIR खाएंगे साथ 2 यह खोएंगे संटिन का धूल झाले हैं सबस्तों अटिया से दियाओएंगे पर ऑनाव से टेखं़े साथ कर्वार्ब सो गाइस आप देख सकते हो कि बहुत बड़ी जगा कर ली है मैंने अब ये पत्थर पत्थर ऐसे तो अच्छे निलगते इसलिए हम यहां पर लगाने वाले हैं बूल और फिर बहुत अच्छा दिखेगा तो चलिए बूल लगाना भी शुरू करते हैं तो गईस आप देख सकते हो मैंने एक वाल कंप्लीट कर ली है बूल की अब दूसरी भी कर दे है तो गईस दे सकी आप देख सकते हो अरे क्या कर रहा हूँ तो गईस आप देख सकते हो मैंने दूसरी वाल भी कर देख सकते हो कंप्लीट कर ली है तो अब हम यह वाला करेंगे तो हमने तीसरी वाल भी कर लिए और अब चोट था बचा है तो आप देख सकते हो मैंने यह पूरा वाल वाइट वूल से कवर कर लिया है और अब मैं उपर का हिस्ता ब्लू वूल से करूंगा तो गाइस आप देख सकते हैं पूरा ब्लू बूल से कवर कर लिया है पर अभी तो हमें ये उपर वाला भी करना है क्योंकि यह यह यहां पे कोल है यहां पे मिट्टी क्या जो वो है वह ऐसे अच्छा नहीं दिखता इसलिए हम यह भी करेंगे अब देख सकते हो मैंने उपर भी वूल लगा लिया है और अब नीचे कार्पेट लगाने की बारी है तो चलिए यह काम भी शुरू करता है तो गैस अभी बारे शोजिए और अब देख सकते हो बिलकुल इसके नीचे है मारा अंडर ग्राउंड हाउस तो चलिए चलिते हैं और हम आ गये हैं अपने घर में पर अभी हमें ठीक से टॉचेस भी लगानी है और सबसेट करना है तो चलिए बेड वगरा लगाते हैं और बाकी सब सामान रखते हैं तो बाइस आप देख सकते हैं अब हम नीचे जा रहे हैं और यह है हमारा अंडर ग्राउंड हाउस यहां पर दो क्राफ्टी टेबल, स्मोकर, ब्लास्ट वर्णन, और चेस्ट जो कि पर रखा लिये हैं क्या बाइस तो अब बारी आई पेंट इन दगा नहींगी अब है अब कर दो कि तो हमने पेंटिंग्स पी लगा ली और मैं सोच रहा हूं ना कि हमने लाइबरेरी भी बना दे पैसे मैं पढ़ाई नहीं करता पर तब बना देते है छोटा साइब करना कर दो झाल झाल तो ओके काईस मैंने बना लिया है अपना अंडर ग्राउंड हाउस तो मैं आपको जाके दिखाता हूँ कि कैसा बना है तो यहाँ पर है इसको ठोलो और इसको बन दो और अब नीचे चलते हैं और अब आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा नीचे रेड कार्पेट यहाँ पर वाइट कलर का वूल और उपर ब्लू कलर का देख सकते हो जब आप दिवार से तक्राओंगे तब पूरा सौक ने लगेगा और अब देख सकते हो पेंटिंग्स लगाई है ब्लास्ट फर्नेंस है दो बैड है स्मोकर ट्राफ्टिंग टेबल और यहाँ पर लार्ज चेस्ट है तो और इन दो बैड के बीच में है एक लाइबरेरी वो भी दबल डोर वाला तो अब देख सकते हो यहाँ पर लाइबरेरी है चोटा से लाइबरेरी है यहाँ पर पेंटिंग्स यहाँ तोर्चेस और यह है बैठने की जगाः और यह है हमारे बुक्स वैसा मैं पढ़ता ने पर शो आफ के लिए और यह देखो नीचे है ब्लैक कारपेट यह है और मैं दबल लगाया है आप देख सकते हो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करना है शेयर करना है और सब्सक्राइब टू फंकेट सो बबाई